हेलो फ्रेंड्स, Amrita किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबसे शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी ये Paneer Kadhi Recipe. ये खाने में बहुत टेस्टी होता है, बनाने में तो बहुत ही इजीली बन जाता है। आप भी ये वीडियो ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। आइए हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए ली हूँ मैं पनीर, लहसुन, एक हरी मिर्च, प्याज, टमाटर, बेसन और दही। सबसे पहले मैं यहाँ बर्तन में पनीर को ऐड करूँगी और पनीर ऐड करने के बाद इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी, जैसे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा स्वाद के लिए गरम मसाला और लाल मिर्च पाउडर। अब इसको ऐड करने के बाद इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। इसमें थोड़ा सा और ऐड कर देती हूँ। देखिए दही, दही से क्या होगा कि मसाले और अच्छे से चिपक जाएंगे पनीर में। हम दही नहीं है तो मलाई भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब इसमें ऐड कर लेती हूँ स्वाद अनुसार नमक। नमक ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। आप पनीर वैसे भी ऐड कढ़ी में डाल सकते हैं, लेकिन मैं वैसे नहीं डालूँगी क्योंकि मैं इसको फ्राई कर लेती हूँ हल्का हल्का। क्या होगा कि पनीर सादा सादा नहीं लगेगा, थोड़ा पनीर का टेस्ट अच्छा आ जाएगा कढ़ी में, इसलिए मैं यहाँ को पनीर को फ्राई करूँगी। तब तक पनीर फ्राई हो रहा है तब तक यहाँ मैं बेसन का बैटर तैयार कर लेती हूँ कढ़ी बनाने के लिए। बेसन और दही को एक में मिक्स कर लेती हूँ। इसको दो से पाँच मिनट तक बहुत अच्छे से ऐसे लगातार इसको मिक्स करते रहेंगे। मिक्स करने से क्या होगा, कढ़ी बहुत अच्छा बनेगा। देखिए मिक्स हो गया है। थोड़ा और पानी डाल के बैटर इसका बना लेती हूँ। अब यहाँ कढ़ाई में सरसों का तेल ऐड करके गरम करती हूँ और इसमें ऐड करूँगी मेथी दाना। मेथी दाने से क्या होगा, कढ़ी का स्वाद बहुत अच्छा आता है। अब ऐड करूँगी जीरा। अब इसमें ऐड कर लेती हूँ थोड़ा हींग। हींग से भी बहुत टेस्ट आता है इस कढ़ी में। अब इसको मैं अच्छे से फ्राई होने देती हूँ। ऐड कर लेती हूँ लहसुन मिर्चा। इसको एक मिनट तक फ्राई करती हूँ। अब ऐड करूँगी कटा हुआ प्याज जो मैंने बारीक कट करके रखी थी। इसको ऐड करने के बाद इसको मैं एक मिनट तक फ्राई करूँगी, ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी। एक मिनट फ्राई हो गया इसका, देखिए हल्का हल्का कलर चेंज होने लगा है। अब इसी में मैं ऐड कर लेती हूँ टमाटर। टमाटर और प्याज को एक साथ मैं फ्राई करूँगी। इससे क्या होगा कि टमाटर अच्छे से पक जाएंगे। देखिए एकदम अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें ऐड कर लेती हूँ कुछ मसाले, हल्दी पाउडर, हल्का सा टेस्ट के लिए गरम मसाले और स्वाद अनुसार नमक।
अब स्वाद अनुसार अपने टेस्ट के अनुसार नमक ऐड कर लीजिए। अब इसको एक से दो मिनट और फ्राई करूँगी। ये लगभग फ्राई हो गए हैं। यहाँ पे देखिए बेटर जो मैंने बना के रखा था, इसमें थोड़ा और पानी ऐड करके इसको और पतला कर लेती हूँ। और इसमें धीरे धीरे करके मैं इसको ऐड करूँगी। और इसको मैं चलाती रहूँगी। आपको इस बात का ध्यान देना होगा कि इसको बराबर चलाना होगा, नहीं तो नीचे पकड़ना शुरू कर देता है। और हाँ, हाई फ्लेम पे नहीं करके बनाए कढ़ी, नहीं तो फट जाएगा और कढ़ी का स्वाद भी अच्छा नहीं आएगा। आप एकदम स्लो फ्लेम पे इसको पकाएंगे तो कढ़ी बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। पकाने में थोड़ा टाइम लगेगा, पाँच से आठ मिनट तक इसको स्लो फ्लेम पे बनाएंगे तो टाइम लगेगा, लेकिन कढ़ी बहुत अच्छा बनेगा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। देखिए एकदम पकना शुरू हो गया है फ्रेंड्स। वाह, गाढ़ा भी होने लगा है। मैंने एकदम स्लो फ्लेम की हूँ। देखिए अब इसमें कितना अच्छा बॉयल हो गया। अब इसमें मैं पनीर जो मैंने फ्राई करके रखी थी इसको ऐड कर लेती हूँ, जिससे क्या होगा कि पनीर और कढ़ी अच्छे से पक जाए, स्वाद एक साथ बहुत अच्छा है। अब ये लगभग हमारी कढ़ी पक गया। आपको जितना गाढ़ा या पतला खाना है उस हिसाब से आप बनाइए। मैं तो थोड़ा पतला ही बनाऊंगी क्योंकि ठंडा होने के बाद ये खुद ही गाढ़ा हो जाता है और चावल के साथ थोड़ा पतला अच्छा लगता है। ये लगभग हमारा कढ़ी तैयार हो गया है। देखिए वाह, कढ़ी एकदम बिल्कुल परफेक्ट बनी है कढ़ी। अब इसमें थोड़ा मैं तड़का लगा लेती हूँ राई और लाल मिर्च का। वाह, एकदम बिल्कुल कढ़ी बन के तैयार हो गया है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए ये रेसिपी। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब फ्रेंड्स और शेयर करना तो बिल्कुल नहीं भूलिए। Bye bye friends, thank you so much.